दोस्तों आज के वीडियो में हम Samsung F23 versus Vivo T1 5G करेंगे। दोनों फ़ोन जो है लगभग सत्रह हज़ार के बजट में आते हैं। मैं स्पेसिफिकेशन बताऊंगा तो पता चल जाएगा। और इन दोनों में आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि लेना कौन सा है। एक दो महीने का इनका लॉन्च डेट जो है इधर उधर था, जिसकी वजह से कुछ लोग सैमसंग पर जा सकते हैं, कुछ वीवो पर जा सकते हैं। मैंने दोनों के फ़ोन के डेडिकेटेड रिव्यू किए थे और आपको बताया था कौन सा अच्छा है, लेकिन आज हम इन दोनों को कंपेयर करके देखेंगे कि अगर आप सोलह सत्रह हज़ार रुपये लगा रहे हो तो एक सही प्रोडक्ट तो लेना चाहोगे नहीं। ये तो नहीं है कि भाई आ, बाद में लेने के बाद सोच रहे हो कि नहीं मैंने शायद वो कंपनी ले ली होती हो। तो आज इस वीडियो में सब कुछ करते हैं। सबसे पहले बनावट से शुरू करूँगा। बनावट में देखोगे तो दोनों ही थोड़े अलग टाइप के हैं, लेकिन दोनों में जो ये कैमरा वाला जो सेक्शन दिया है वो सेम पोजीशन पर दिया गया कि भाई एक साइड में यहाँ पर रख दिया। सैमसंग ने तीन बराबर के आ, कैमरा के लिए पोर्ट दिए हैं, सेंसर साइज़ अलग अलग है, फिफ्टी एट टू है। और वीवो में भी आपको सेम चीज़ मिलेगी, लेकिन पीछे कैमरा के दो बड़े बड़े बम्पर एक छोटा मिलेगा, तीन वहाँ पर कैमरा मिलेंगे फिफ्टी टू टू, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो बनावट में पीछे की तरफ से ऐसा है, अगर सैमसंग पे देखोगे तो यहाँ पर भी आ, स्क्रैच आ जाते हैं पीछे की स्क्रीन स्क्रीन पर। अभी मैं काफ़ी समय हो गया दोनों फ़ोन यूज़ करते हुए, तो आपको क्लियरली बता रहा हूँ कि स्क्रैचेस यहाँ पर आ जाएंगे। कवर वगैरह चढ़ा रहे हो, चाहे वेलवेट वाला चलाओ या कुछ भी चलाओ, इसके ऊपर स्क्रैचेस आने वाले हैं। वीवो में स्क्रैचेस का थोड़ा सीन कम है, क्योंकि वहाँ पर बहुत ही अच्छे से उन्होंने मेंटेन किया है और थोड़ा सा इफेक्ट दिया है, तो स्क्रैचेस वगैरह जल्दी नहीं आते हैं। और इस सेक्शन थोड़ा सा कटआउट अलग लगता है, कैमरा कटआउट। इस फ़ोन को आप टेबल पर इस तरीके से खड़ा नहीं कर सकते हो क्योंकि गिर जाएगा। यहाँ से राउंडनेस है, वीवो के फ़ोन में यहाँ पर राउंडनेस की कमी है और यहाँ पर फ्लैट सरफेस है जो जो आईफोन से थोड़ा सा चोरी किया गया है, तो वो चीज़ आपको वहाँ पर दिख जाएगी। सामने की तरफ दोनों में बढ़िया से screen मिल जाते हैं। सैमसंग के अंदर आपको 6.6 इंचेस का टच screen display मिल जाएगा और वीवो के अंदर आपको 6.58 इंच का, मतलब लगभग सिमिलर है। और दोनों में वाटर ड्रॉप नॉच आता है। हालांकि आज के समय में वाटर ड्रॉप नॉच काफ़ी ज़्यादा पुरानी चीज़ लगती है। आईफोन तो अभी भी चल ही रहा है अपने सेम टाइप के नॉच के साथ, फिर भी वाटर ड्रॉप नॉच थोड़ा अजीब लगता है। अगर यहाँ पर दोनों ही फ़ोन्स को दोनों ही कंपनी अगर करती थी, अगर पंच होल कैमरा करती तो थोड़ा डिसीजन मेकिंग थोड़ी ईजी हो जाती, इन दोनों फ़ोन में कन्फ्यूजन थोड़ा कम हो जाता। ठीक है, कोई बात नहीं, अभी आपने इसका रिंगटोन सुन ही लिया। आ, बाकी अगर फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करूंगा तो दोनों में आपको साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा, आपको वॉल्यूम रॉकर्स मिल जाएंगे, सिम डालने की ट्रे मिल जाएगी, दोनों में नैनो सिम लग जाती हैं तो, और स्पीकर वगैरह नीचे की तरफ आपको मिल जाते हैं। एक three point five M M jack दोनों के अंदर है और टाइप सी का पोर्ट लग जाता है। ऊपर की तरफ आपको सिर्फ माइक्रोफोन मिलेगा, दोनों फ़ोन्स में कोई रिमोट वगैरह का सीन, सीन नहीं है। ये हो गई बनावट की बात। एक और चीज़ यहाँ पर सबसे ज़्यादा मायने रखती है, जो कि हम हर चीज़ के यूज़ टू हो जाते हैं, बट जब शुरुआत होती है तो हम चाहते हैं कि थोड़ा सा ईजी हमारे लिए रहे। तो बता दूँ, ये सैमसंग का फ़ोन है, ये एक सौ अंठानवे ग्राम का है और जो वीवो है वो वन एटी सेवन यानी एक सौ सतासी ग्राम का है। ज़्यादा फ़र्क नहीं है, लेकिन दस ग्राम में आपको क्या ही पता चलेगा, बट फिर भी अच्छा लगता है थोड़ा ज़्यादा हल्का फ़ोन रहे तो। मोटो वोटो देखे थे, काफ़ी ज़्यादा हल्के फ़ोन थे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके टेक्निकल चीज़ों की कि भाई क्या processor वगैरह डले हुए हैं, जिससे आपको थोड़ा ज़्यादा आइडिया लग जाए। सैमसंग की बात करूँगा, यहाँ पर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का सेवन फिफ्टी जी एक फाइव जी processor लगा हुआ है जो कि एड्रेनो सिक्स वन नाइन के साथ आता है, काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, गेमिंग वगैरह बहुत स्मूथ हो जाती है, मज़ा भी आता है। और सैमसंग की तरफ से थोड़े से मतलब एप्लीकेशन वगैरह ज़्यादा मिलते हैं, इसकी वजह से हो सकता है, बट मैंने अभी तक इसको थकते हुए नहीं देखा है। हाँ, हीटअप थोड़ा होगा ज़रूर, लेकिन थकता नहीं है ये फ़ोन, कितना भी आप गेमिंग कर लो। वीवो में भी आपको six ninety five G processor मिलता है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव जी जो कि फाइव जी processor है, और ये भी एड्रेनो सिक्स सिक्स वन नाइन के साथ आता है। गेमिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, गेमिंग में वो कभी प्रॉब्लम नहीं हुआ। मैं जब वो फ़ोन पे गेमिंग ज़्यादा करा करता था, मुझे लगता था उस बजट में सबसे अच्छा फ़ोन है, बट सैमसंग के आने के बाद ये विचार मेरा थोड़ा सा खतरे में आ गया कि मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है अभी फ़िलहाल। सैमसंग का पता नहीं Display का कुछ सीन है कि ये लोग Display बहुत ज़्यादा अच्छे बनाते हैं, टच करने में भी मज़ा आता है और देखने में भी मज़ा आता है। वैसे Display की बात हो ही रही है तो बता दूं कि ये सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस का टी एफ टी Display है, कलर टी एफ टी Display इसको कहा जाता है। सिक्सटीन मिलियन कलर इसके अंदर है। वीवो के अंदर आपको I P S L C D display मिलेगा जो कि sixteen point seven million colours के साथ आता है। फिर भी आपको सैमसंग में Display की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी लगेगी। अब सभी का देखने का तरीका अलग है, मैं जहाँ तक देखता हूँ तो मैं कलर्स वगैरह ज़्यादा अच्छे से कोशिश करता हूँ देखने की, और वहाँ पर मुझे सैमसंग थोड़ा अच्छा लगता है, चाहे वो एमोलेड में हो, चाहे वो आई पी एस में हो या टी एफ टी में हो, किसी भी screen पर जाओ सैमसंग का screen हमेशा मुझे ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। प्लस सैमसंग के अंदर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का सपोर्ट भी मिल जाता है। एच डी आर टेन की टेक्नोलॉजी दोनों फोन्स में आपको मिल जाएगी, और वाटर ड्रॉप नॉच तो मैं बता ही चुका हूँ। तो Display से यहाँ पर ज़्यादा कुछ हमें दिक्कत है नहीं, दोनों फोन्स के बढ़िया है। सैमसंग मुझे थोड़ा ज़्यादा पसंद आ रहा है। Design वाइज ये जो राउंडीनेस है आजू बाजू की वो थोड़ी सी ओल्ड फैशन लग रही है, क्योंकि अभी आईफोन ने ट्रेंड नया चला दिया है एकदम फ्लैट वाला, तो वहाँ पर वीवो <laughs> थोड़ा ज़्यादा नया सा लगेगा आपको, बट वो भी चीज़ अलग और सबके पसंद पसंद पर निर्भर करती है। मैंने कहा था दोनों फ़ोन सत्रह हज़ार के अंदर है, तो सैमसंग जो है छः एक सौ अट्ठाईस वाला सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार दो सौ रुपये तक आएगा, और लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ पर चेक कर लीजिए क्या प्राइस अभी करंट में चल रहा है, क्योंकि हर समय उतार चढ़ाव होते रहते हैं। वीवो के अंदर आपको six one twenty eight G B वाला वेरिएंट ही सत्रह हज़ार में मिल जाएगा, और अगर आप चाहें तो फोर वन ट्वेंटी एट भी ले सकते हो, जो कि एक एक हज़ार रुपये कम में मिल जाता है। ये ऑप्शन सैमसंग ने नहीं दिया है, वीवो के पास आपको ये ऑप्शन मिल जाता है, एक हज़ार रुपये से कम में आप ले सकते हो। बात कर लेते हैं camera की। Camera में कुछ खास बातें हैं। सैमसंग ने यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्मार्टनेस दिखाते हुए तीन camera दिए हैं, लेकिन एक वाइड है, एक अल्ट्रा वाइड है और एक है डेप्थ सेंसर। 58 प्लस टू, दो वाला ऑब्वियसली डेप्थ सेंसर है, आठ वाला अल्ट्रा वाइड मिल जाएगा और 50 वाला आपको वाइड एंगल मिल जाएगा। वीवो ने यहाँ पर ट्रेंड के हिसाब से काम किया था, फिफ्टी टू प्लस टू दिया था, फिफ्टी एम पी मेन सेंसर था, दो एम पी का डेप्थ सेंसर और दो एम पी का मैक्रो camera दिया था। और मैं आपको बता दूं मैक्रो कैमराज उतने फ़ायदेमंद नहीं है। आपको कौन सी चींटी की टांग पे फोकस करके फ़ोटो निकालनी, चींटी रुकती भी नहीं इतनी देर, और दो एम पी से आप क्या ही खींच लेंगे, उससे बढ़िया आप फिफ्टी एम पी के सेंसर को थोड़ा जूम करके यार कोशिश कर लो, हो जाता है। सो, मेरे हिसाब से वो <laughs> ज़्यादा काम की चीज़ लगती नहीं है, बट सैमसंग ने यहाँ पर स्मार्टनेस दिखाई, अल्ट्रा वाइड दिया। वीवो में अल्ट्रा वाइड नहीं है, जिसकी वजह से आप वन एक्स के नीचे जा ही नहीं सकते हो। Zero point six, zero point five पे अगर आपको शूट करना है या फोटो निकालनी है तो वो प्रॉब्लम हो जाती है। यहाँ पर वाइड एंगल में जाता है, जो कि मुझे ज़्यादा पसंद आया। बस आपके ऊपर है कि आपको क्या चीज़ ज़्यादा चाहिए, आपको क्या ज़रूरत है। मेरे हिसाब से अल्ट्रा वाइड होना ज़्यादा अच्छी बात है। और एट एम पी है तो अल्ट्रा वाइड का भी फुटेज काफ़ी अच्छा आ जाता है। प्लस सत्रह हज़ार रुपये आप लगा रहे हो तो आप ये तो चाहोगे कि फोर के recording कर सको, तो सैमसंग आपको ये ऑप्शन देता है कि आप फोर के थर्टी एफ पी एस पर रिकॉर्ड कर सकते हो। इसमें यू एच डी भी है, एफ एच डी भी है, आप चाहें तो एच डी भी फुटेज निकाल सकते हो। वीवो के अंदर सिर्फ आप एफ एच डी यानी कि टेन एट्टी पी पर recording कर सकते हैं थर्टी एफ पी एस पर, उससे ऊपर फोर के recording वहाँ पर नहीं मिल पाती है। हालांकि ये सैमसंग भी भाई आपको बता दूं बीस हज़ार के अंदर जितने भी फ़ोन हैं वो दस बारह मिनट फोर के अगर रिकॉर्ड कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा हीटअप हो जाते हैं और वार्निंग देने लग जाते हैं, वो इसमें भी आपको मिल जाएगा। लेकिन अवेलेबिलिटी है, कर सकते हो ज़रूरत पड़ने पर, वो चीज़ यहाँ पर आपको सैमसंग में मिल जाएगी, वीवो के अंदर वो चीज़ नहीं मिलेगी। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। फोटोग्राफी की बात करूंगा तो वीवो का फिफ्टी एम पी camera बहुत ज़्यादा अच्छा था, यहाँ पर भी कोई कमी नहीं है। बट वीवो का अगर आप सिर्फ camera फोकस्ड फ़ोन ले रहे हो तो वीवो वहाँ पर थोड़ा सा आ, मुझे पसंद आ गया था। बाकी सारी चीज़ें आपको दोनों फ़ोन्स के अंदर मिल जाएगी। इसका Display अच्छा है तो आपको जो फोटो खींची गई है वो भी काफ़ी अच्छी दिखने वाली है। वीवो का फिफ्टी एम पी से आप जो फिफ्टी एम पी से जो फ़ोटो ले रहे हो उसमें डिटेल्स आपको काफ़ी ज़्यादा हद तक मिल जाती है वीवो के अंदर। बात कर लेते हैं फ्रंट कैमरे की, तो आपको सैमसंग के अंदर सिर्फ एट एम पी का फ्रंट camera दिया गया है। सैमसंग ने समझा कि भाई आजकल लोगों को रील वगैरह बनानी, सब बैक कैमरे का इस्तेमाल करते हैं, फ्रंट कैमरे से बहुत कम इस्तेमाल फ्रंट कैमरे का किया जाता है सिर्फ वीडियो कॉलिंग के लिए, तो एट एम पी उसके लिए काफ़ी है जो मेरे इसी हिसाब से मैं कह रहा हूँ। वीवो ने सिक्सटी एम पी camera दिया जो कि काफ़ी ज़्यादा कोशिश करी है अच्छा रखने की, क्योंकि अभी भी सेल्फी का ज़माना गया नहीं है, तो सिक्सटी एम पी कैमरे से काफ़ी अच्छी फुटेज आती है। प्लस वीवो का जो अपना टेक्सचर है भाई वो ए आई करने के बाद आपको काफ़ी खूबसूरत दिखाने की कोशिश करते हैं, स्मूथनेस ला देते हैं, वो आपको Vivo T1 में ज़रूर दिखाई देगी। सैमसंग थोड़ा रियलिटी दिखाने की कोशिश करेगा तो फोटो आपको शायद ना भी पसंद आए, मैं मजाक कर रहा हूँ। सो ऐसी चीज़ें हैं सारी चीज़ें। अब वीवो के अंदर फीचर आपको मिल जाएगा कि आप बंद भी कर सकते हो स्मूथनेस वगैरह को अपने हिसाब से कंट्रोल कर लेना और फिर अच्छी फोटो निकाल लेना। सिक्सटीन एम पी बिल्कुल वहाँ पर थोड़ा ज़्यादा अच्छा आपको काम दे देगा। वीडियो recording भी आप दोनों में एफ एच डी में कर सकते हो। सैमसंग में भी एट एम पी में आप ten eighty P thirty F P S तक रिकॉर्ड कर सकोगे। वीवो के अंदर भी सेम है, फोर के तो सामने मिल ही नहीं सकता है इतने बजट में, तो ये चीज़ें यहाँ पर हैं। अब बात कर लेते हैं Connectivity की, तो दोनों के अंदर ड्यूअल वोल्टी सपोर्ट मिल जाता है स्टैंड बाय, तो दो जियो की सिम आप लगा करके चला सकते हो, कोई इशू नहीं होने वाला है। तो दोनों फोर जी और वोल्टी पर चल जाएंगे। प्लस दोनों के अंदर ब्लूटूथ है, तो एक सैमसंग के अंदर 5.0 है, वीवो के अंदर 5.1 आपको मिल जाता है। थोड़ा सा फ़र्क मिलेगा, Connectivity फटाफट होने वाली है, वाईफाई दोनों के अंदर अवेलेबल है, हॉटस्पॉट ऑब्वियसली है। एक चीज़ जो आपको नहीं दे पाएगा वीवो वो यहाँ पर है एनएफसी। अब एनएफसी होने की वजह से सैमसंग से आप कार्ड से जो टैप एंड पे करते हैं सैमसंग के फ़ोन से वो कर सकते हो, ये थोड़ा फ़ायदेमंद चीज़ है। एनएफसी की डिवाइसेस इस्तेमाल कर सकते हो, वो आप वीवो में नहीं कर पाओगे। अगर आप वो सब इस्तेमाल करते हो तो फिर वीवो का रास्ता अलग ही हो जाता है, आपको सिर्फ सैमसंग ही लेना पड़ेगा इस प्राइस बजट में, या फिर आप मोटो पर जा सकते हो जो कि एनएफसी प्रोवाइड करता है इस प्राइस बजट में। और जैसा कि मैंने आपको बताया वन ट्वेंटी एट जी बी का storage दोनों के अंदर होता है, तो यहाँ पर आप इनको एक्सटेंड भी कर सकते हो, वन टी बी तक storage बढ़ाया जा सकता है दोनों फ़ोन्स के अंदर। लेकिन वीवो के अंदर हाइब्रिड सिम, हाइब्रिड स्लॉट मिलता है, जिसमें आपको या तो एक सिम और एक कार्ड लगाना पड़ेगा, वो थोड़ी सी तकलीफ दे बात हो जाती है, यहाँ पर आपको ये सीन नहीं मिलेगा। अब बात आती है battery की, तो सैमसंग हमेशा से कोशिश करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी battery दे। वीवो में और सैमसंग में दोनों के अंदर पाँच हज़ार एम एच की battery लगी हुई है, काफ़ी तगड़ी बैटरियां हैं दोनों फ़ोन्स। अब मैं ये ऐसे मेज़र नहीं करूंगा कि भाई एक घंटा ये ज़्यादा चल गया, क्योंकि दो दो दिन तक आराम से दोनों चल जाते हैं। गेमिंग वगैरह हाइपर करोगे तो फिर चार पाँच घंटे का आपको मिलेगा, उसके बाद ये भाई बोलेंगे लगा लो, और गर्म भी हो जाते हैं थोड़े बहुत तो लगा लेना, बहुत ज़्यादा गेमिंग वेमिंग में मत घुस जाना, ऐसे घुसना ले रहे हो फ़ोन तो ज़रूर करना। हाँ, बात आती है charging की, तो 18 वॉट का चार्जर आपको मिल जाता है वीवो के अंदर और 25 वॉट का चार्जर आपको सैमसंग में प्रोवाइड किया जा रहा है। अब एक बात आपको बता दूं, आप ये सोच रहे होगे कि फास्ट चार्ज होगा, बिल्कुल सैमसंग फास्ट चार्ज होगा, लेकिन गेमिंग के समय अगर आप दोनों फ़ोन्स को इस्तेमाल कर रहे हो charging लगा करके, तो एक बात याद रखना कि फ़ोन अपने तरफ से कोशिश करते हैं और जो इनपुट है इलेक्ट्रिसिटी का वो कम करते हैं। टेन वॉट बारह वॉट पर ही लेते हैं, वो अठारह पच्चीस पे चार्ज नहीं होते हैं क्योंकि उससे हीटिंग ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो ये चीज़ ध्यान में रखिए, कभी मैं सोची कि चार्जर बड़ा लगा लूँगा तो गेमिंग फटाफट चार्ज होगा और गेमिंग भी कर पाऊँगा। तो ये है इन दोनों के बारे में comparison. अगर आपको सत्रह हज़ार रुपये करने हैं, अगर आप ज़्यादा इंटू वीडियो recording वगैरह हो तो बिल्कुल सैमसंग पर जाना, वीवो आपके लिए नहीं बना है। अगर फाइव जी वगैरह तो दोनों के अंदर है ही। अगर आपको हल्का फ़ोन चाहिए तो आप वीवो ले सकते हो। अगर आपको इमेज क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी चाहिए तो वो फिफ्टी एम पी सेंसर वीवो का अच्छा है, लेकिन अल्ट्रा वाइड वगैरह नहीं मिलेगा। अगर अल्ट्रा वाइड चाहिए तो सैमसंग ले लेना, प्लस battery वगैरह अच्छी चाहिए तो भी आप सैमसंग पर जा सकते हो। ओवरऑल मैं यही कहूँगा कि अगर इतने पैसे खर्च कर रहे हो तो सैमसंग यहाँ पर एक ज़्यादा अच्छी चॉइस आपके लिए हो जाता है। तो ये है भैया review. इसके अलावा कुछ बात अगर आपको मुझसे पूछनी है तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट सब कुछ कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। धन्यवाद।